इंडिया न्यूज में आपका हार्दिक स्वागत है। क्या होता है सुपर ब्लू मून? क्या नीला दिखता है ब्लू मून? आइए जानते हैं। E INDIA NEWS की पेशकश में इस अनंत ब्रह्मांड ने हमेशा से ही मानव मन को अपनी ओर खींचा है। हमारे चारों ओर तमाम ऐसी खगोलीय घटनाएँ होती हैं जो हमें हैरत में डाल देती हैं। इसी क्रम में एक सुपर ब्लू मून एक ऐसी घटना है जो कल यानी रक्षाबंधन के दिन 30 अगस्त को घटित होने वाली है। यह ऐसी दुर्लभ घटना है जो कि कई सालों में एक बार घटित होती है। कल्पना कीजिए, एक ऐसे चाँद के बारे न केवल अपनी चांदी जैसी चमक बिखेरता है, बल्कि अपने सामान्य आकार से अधिक बड़ा और जीवंत दिखाई देता है। सुपर ब्लू मून ऐसी ही एक घटना है। सुपर ब्लू मून के बारे में जानने के लिए हमें सुपर मून और ब्लू मून दोनों को जानना होगा। तो पहले ब्लू मून के बारे में जानते हैं। दरअसल जब किसी एक सीजन तीन महीने में तीन के बजाय चार पूर्णिमा या फुल मून होते हैं तो तीसरे महीने में पड़ने वाले दूसरे फुल मून को ब्लू मून कहते हैं। चंद्र चक्र या लूनर साइकिल 29.5 दिनों का होता है, यानी कि चंद्रमा उनतीस पॉइंट पांच दिनों में पृथ्वी का एक चक्कर लगा लेता है, जो कि एक कैलेंडर माह से थोड़ा ही कम है। एक कैलेंडर माह 30 या 31 दिनों का होता है। तो इस हिसाब से 12 लूनर साइकिल तीन सौ पार दिनों में ही पूरा जाता है। कैलेंडर माह और लूनर साइकिल के बराबर न होने के नाते एक महीने में एक पूर्णिमा यानी कि फुल मून पड़ता है, लेकिन बचे हुए दिनों के कारण दो से तीन सालों में एक बार ऐसा भी होता है कि किसी एक महीने में दो बार फुल मून की घटना होती है। इसी दूसरे फुल मून या पूर्णिमा को ब्लू मून कहते हैं। बता दें कि फरवरी के महीने में ब्लू मून की घटना नहीं होती है, क्योंकि फरवरी में 28 या 29 दिन ही होते हैं, जबकि लूनर साइकिल उनतीस पॉइंट पांच दिनों की होती है। अब जानते हैं कि क्या होता है सुपरमून। दरअसल पृथ्वी के चारों ओर चंद्रमा का जो पथ है वह अंडाकार है, यानी कि पृथ्वी का चक्कर लगाते वक्त चंद्रमा की पृथ्वी से दूरी एक जैसी नहीं रहती, बल्कि कम ज्यादा होती रहती है। तो जब चंद्रमा पृथ्वी नजदीक होता है, जिसे पेरिजी कहते हैं, तो इसका आकार सामान्य से कुछ बड़ा दिखाई पड़ता है, इसे ही स्परमन कहते हैं। जब ऐसा होता है तो चंद्रमा तो क्या होता है? सुपर ब्लू मून। दरअसल जब यह दोनों घटनाएँ एक साथ घटित होती हैं तो इसे सुपर ब्लू मून कहते हैं, यानी कि किसी एक महीने में पड़ने वाला दूसरा फुल मून भी हो और उस वक्त चंद्रमा पृथ्वी के नजदीक भी हो। यही घटना इस 30 अगस्त को घटित होने वाली है। सुपर ब्लू मून काफी दुर्लभ खगोलीय घटना है जो कई सालों में एक बार घटित होती है। ब्लू मून की घटना तो दो से तीन सालों में एक बार घटित होती है, जबकि सुपर ब्लू मून लगभग 10 सालों में एक बार आता है। हालाँकि कभी-कभार यह घटना 20 सालों में भी एक बार घटित हो सकती है। अनुमान है दो हज़ार सैंतीस में अनुमान है।